हाई गाईज और विल्कम बैक टू दी चैनल दीपक्यादव एजूकेशन विल्कम टू दी डेली हिंदू न्यूज एंड एडिटोरियल एनालिसस आफ फस्स आफ दिसेंबर 2021 तो गाईज आज है तारिक एक दिसंबर 2001 केस और है वेडनेस डे देखेंगे आज का दे हिंदू क यह वाला चैनल मिल जाएगा इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को जोईन कर लेना देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से यह चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलिग्राम का लिंक दिया या है वो लिंक इसी चैनल का है जैसी आप उस पर क्लिक करोगे आटोमेटिकली यह चैनल उपन हो जाएगा इसको जाकर जोईन कर लेना नाओ जोईन करने से फाइदा क्या होगा यहाँ पर आपको डेली बिस्स पर दाहिंदू न्यूस पेपर मिल जाता है डेली करेंट अफेर के वीडियो का पीडिय को कहां पर है यह exactly located अच्छे से मैप में देखना दन उसके बाद आकर नीचे comment section में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे साथी साथ एक question solve करेंगे जो कि UPSC previous year 1995 के prelims में पूछा गया था डेली बिस्स पर हम लोग यहाँ पर एक previous year question को भी solve करते हैं definitely question बहुत पुराना है लेकिन doesn't matter question बहुत interesting सा है और आप लोगों ने काफी बार इसके बारे में पढ़ रखा है in fact मैंने पढ़ाया इसके बारे में तो यहाँ पर question क्या बोलता है कि आखिरकार एक meteor जो होता है वो क्या है नीचे options दिये गए option number A a rapidly moving star option number B a piece of matter which has entered the earth's atmosphere from outer space option number C a part of constellation option number D a comet without a tail तो सही answer नीचे comment section में जरूर देना आपको याद आ चुका होगा कि कि कितनी बारे मैंने इसके बारे में difference समझाया है कि जो हमारे meteorites होता है meteorites होता है meteorite होता है इनके बीच में क्या difference होता है इसके regarding हमेशा मैं एक picture share करता हूँ और वो picture मैंने आज आप भी टेलिग्राम पर share कर दिया है तो overall सभी लोग को try करना है इसका answer देने की by the way इसका जो correct answer है मैंने आप लोग को नीचे provide करवा दिया है प्लस टेलिग्राम पर भी provide करवा दिया है वहाँ से जाकर आप लोग इसको एक बार जरूर चेक आउट कर सकते हो तो चलो शुर प्रकार से आ रहे हैं उस प्रकार से आते रहेंगे लेगन आपको ध्यान क्या करना है आपको थोड़ा सा ध्यान देना है static portions पर और उसके regarding आज ही आप लोग को पूरी list maintain करनी है कि हाँ मुझे इस महीने में क्या क्या cover करना है ऐसा नहीं कि maintain करके रख देना है maintain करने के बाद उस list को पूरा भी करना है और देखो daily business पर भी target बनाए करो पहली बात तो छोड़े छोड़े target सेट करा करो छोड़े छोड़े targets बहुत जल्दी achieve भी हो जाता और खुशी भी मिलती है ठीक है उसको achieve करने के बाद तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है ये काम जरूर करना है target सेट करने है उनको achieve करना है इसी प्रकार से हमारी life के अंदर productivity को बढ़ावा हम लोग दे सकते हैं तो दूसी चीज क्या है रोज कुछ ना कुछ नया जरूर सीखना है और ये काम जरूर करा करो यार कुछ नया जरूर सीखोगे तो life के अंदर कुछ ना कुछ value addition daily business पर सीखना है ठीक है ऐसा नहीं है यहाँ पर हम लोग किसी bad manners की तरफ बढ़ रहे हैं कुछ अच्छा नया सीखना है जो कि life में definitely एक productivity को लेकर आएगा ओके तो यहाँ पर जो यह वाला article है मैं आपको बता हूँ यह article हमारे syllabus के point of view से कैसे important है तो GDP की बात कर रहे है तो article GS paper 3 economic perspective से important है अब क्या हुआ साल 2021 में हम लोग चल रहे है और इसी साल के अंदर अगर हम बात करें quarter 2 के बारे में discussion हुआ है कि quarter 2 का जो GDP है वो 8.4% से grow होता हुआ नजर आया यह हमारे इस प्रकार का statement निकल कर आया है जो कि आपके सकते हो कि जो हमारे CEA है कृष्ण मूर्ती सुबर्यम और जब भी हम लोग economy की बात करते हैं तो जो भी साल होता है वो financial year होता है और आपको यह भी मालूम होगा financial year जो है जिसकी शुरुवात होती है April से और खतम कब होता है यह March में खतम होता है तो अगर हम 2021 और 2022 की अगर हम बात करें बतलब यह साल हमारा 2021 देकर 22 तक का है अगर ह हम इसके अंदर financial year को देखें तो किस परकार से quarters को manage किया जाएगा तो 2021 जो साल चल रहा है अभी कुछ महीने निकले हैं आपको मालूम होगा इस में से April, May, June निकल चुका है तो एक quarter यह है उसके बाद July, August, September दूसरा quarter है फिर उसके बाद October, November, December यह तीसरा quarter है जरूर उसके बात कर रहे हम लोग दूसरे quarter की दूसरा quarter मतलब की कौन सा July, August, September इन तीन महीने के अंदर जो हमारी GDP का growth है वो 8.4% से increase होता हुआ नजर आया है जो की बहुत अच्छी बात है ठीक है यह हम लोग देख पा रहे हैं और अगर हम इसको compare करें पिछले साल से यह हम 2021 की बात कर र इसी वक्त पर जो GDP है वो लगबख माइनस 7.4% के आसपास चल रहा था मतलब हमारी GDP कॉंट्रेट कर रही थी नेगेटिव में चल रही थी लेकिन अब हमने काफी growth पाली है और लगातार हम लोग यहां पर growth कर रहे हैं यह भी statement निकल कर आ रहे हैं तो यह आप लोग को ध्या जो कि काफी अच्छी बात है और अगर ऐसा होता है तो definitely यहां पर काफी सरी problems हमारी solve होती हुई नजर आएंगी अब सबसे पहले चीजिए यहां पर देखो इस article के अंदर जो काम की बात थी हम लोग ने discussion इसका कर लिया है कि कि इतने percent से growth देखने को मिली है और पिछले साल क जा था और अभी यहां पर काफियत तक हमारी GDP ग्रो हो चुकी है अब क्या है इसके अलावा यहां पर अब कुछ भी ऐसा नहीं है जो हमारे exam में पूछा जा सके लेकिन अभी क्या है आपको इस article के अंदर और भी बहुत सारी चीजों को cover करना होगा हमने quarter के बारे में डिसक product in fact यहां पर इसका जो formula है वो है c plus i plus g plus x minus m इसके बारे में आप लोगों को काफी बर बताया है c stands for consumption i से investment g से government expenditure और x से export और m से import तो export minus import ठीक है तो इसके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है यह सब यहां पर चीज़े हम लोग के GDP को define करती है कि हमारे यहां पर consumption कितन हो रहा है investment कितना हो रहा है plus government expenditure कितना हो रहा सरकार कितना पैसा खर्च रही है export कितना हो रहा है import कितना हो रहा है यह सारी चीज़े country के अगर calculate की जाए इन सब का value निकाला चाहे तो यहां पर पता लगता है हमारा GDP gross domestic product ओके जो इसके बारे में ध्यान रखना है इसको आप लो इक question और होगा कि आपने GDP समझाया GDP भी बताओ क्या होता है तो बहुत simple concept में आपको दोनों चीज़े समझा रहा हूँ दो GDP यहां पर मैंने आपको बताया क्या होती है और यहां पर हम लोग हमीशा देखते है expenditure side को ठीक है यहां पर क्या रहे है हम लोग यहां पर खर्चा हो चाहिए वो consumption हो ठीक है यहां फिर आपका सकता हो government expenditure हो यहां पर क्या हो रहा है हमारे expenses हो रहे हैं खर्चे हो रहे हैं लेकिन जो GVA होता है यहां पर यह supply side को mention करता है तो आप लोग को इसके बारे में दया लगना है तो gross value added हमेशा हमारे supply side को mention करता हुआ नजर आता है मैं बा करवा दिया है आगे बढ़ेंगे next article के उपर उसके बाद एक छोटा सा article नीचे की side आपको देखने को मिलेगा और मुला पीरियार डैम dispute के बारे में आपको मालूम होगा पिछले कुछ दिनों में मैंने काफी बार आप लोग को पढ़ाया काफी सारे notes यहां पर मैंने आप को एक साथ share करे हैं लेकिन यहां पर कुछ और चर्चा हो रही है यहां पर चर्चा यह हो रही है कि जो मुला पीरियार डैम है देखो यह जो basically डैम है ना यह दो states के बीच में काफी बढ़ा dispute बना वाए यह डैम कहां पर located है यह के अंदर located है लेकिन इस डैम को अच्छे से operate कौन करता है इस डैम का पानी कौन इस्तमाल कर सकता है कौन यूज कर सकता है वह तमिलाडु है ठीक है तो तमिलाडु इस डैम को पूरी तरह से operate करता है लेकिन यह डैम करेला के अंदर है तो अपने आप में सबसे बला dispute का करण तो यह ही है और दूसरा यहां पर क्या है नहीं पर आपको सकत division पेडिया रिवर है करेला के अंदर और इसी रिवर में पानी इस तरही का से छोड़ दिया वह है डैम के शटर्स ओकर एग बिना कि सकता है कुछ निकला गया है और यह सब कुछ हो भूरिंग न님이करी ठीक है कुछ भी यहां पर नहीं बताया गया और ऐ यहाँ पर आप देख पाओगे टाइमिंग बताईए कि कब से कब तक कितनी कितनी बार यहाँ पर इनुनने पानी को रिलीस किया है जो कि हमारे एक्जाम में कहीं भी नहीं पूछा जाएगा डेफिनिटली ठीक है तो यह एक छोड़ा सा डिस्प्यूट थोड़ा सा और क्या है मैंने आप लोगों के साथ काफी सारे नोट को शेयर के मैंने वापस से यहाँ पर इसको शेयर का है पढ़ सकते हो चलो मैं बताई देता हूं ठीक है तो यह आखिरकार डिस्प्यूट क्या है तो सबसे पहली बात यह आर्टिकल हमारा जीएस पेपर वन प्लस जीएस कर सकता है क्यां जितना भी पानी है यह अफितना अफि़ और आपको चुगा साल पुराना यह दैम हो चुका है 126 के आसपास की बात तो यह जो डैम बनायाए गया था उसके बाद क्या हुआ तॉ यह यह डैम पर दे दिया लीज मतलब rent पर दे दिया, उपता है कितने साल के लिए, ट्रिपल नाइन येर्स के लिए, आप रॉक्स एक हजार साल के लिए इसको rent पर दे दिया गया, कि यहां भई तमिलाडू अब यहां पर इस डैम को यूज करेगा, तो इस प्रकार से यहां पर यह तो करेला के अंदर तो इससे क्या होगा, इससे काफी, मतलब बाड आ जाएगी, और केरेला किया जो एद्दू के district है, वो बैज आएगा, और केरेला के अंदर flood वाली situation पहले से ही बहुत ज़दा बत्तर रहती है, तो इसको लेकर कुछ किया जाए, लेकिन यहां पर तमिलाडू मतलब इस पुराना हो चुका है, बहुत, इसके अंदर cracks आ चुके हैं, इसका जो पानी का level है, थोड़ा सा कम कर लो, तमिलाडू कहता है, नहीं हम पानी का level कम नहीं करेंगे, अगर पानी का level कम करेंगे, तो इससे क्या होगा, तमिलाडू के और भी district से उनको पानी properly नहीं मिल हैं, और पेरियार नदी की चर्चा इस article में भी की गई है, आप लोग को मालूम होगा, क्यों क्योंकि अभी जो डैम का पारी निकाला गया है, वो पेरियार नदी के अंदर छोड़ा गया, पेरियार नदी की बात करें, तो केरेला की सबसे लंबी नदी है, लगब यहाँ प पूजा, मुलेयार, चेरूथोनी और पेरिन जखुंती, तो इसके बारे में ध्यानक ना है, ये कुछ ट्रिबिटरी के बारे में question पूछ लिए जाते हैं, आपको ये article भी बहुत अच्छे से clear हुआ, बहुत जबरदसT article था हमारे exam के perspective से, नीचे एक article आपको दिख रहा हो कल मैंने आपको बताया था कि 12 जो MPs है, राजसवा के Member of Parliament है, इनको अभी suspend कर दिया गया है, और suspend करने के पीछे का reason ये था, कि इन MPs ने जो पहले वाला monsoon session था, उस monsoon session के अंदर क्या किया था, इन्होंने कुछ यहाँ पर एक तरीके से, मतलब कि कुछ यहाँ पर violence create किया, अब violence create किया है, उसी वज़े से यहाँ पर इनको अब suspend किया गया है, लेकिन अब आपका question होगा, बिलकुल, देखो question सभी का यही है, कि पिछले monsoon session के अंदर इन्होंने violence create किया, ठीक है monsoon session जब हमारा end हो रहा था, तो इसका जो भुकतान है अब क्यों भुगत रहे हैं, क्य कैसे भी यह session अभी चलने वाला है, लेकिन यहाँ पर अभी suspend कर जया गया है इन लोग को, अब यह मुद्धा काफी उड़ चुका है, पता इस article को आज की newspaper में 4-5 जगे पर cover किया गया है, अब यह cover क्यों कि यह गया है, क्योंकि लोग protest कर रहे हैं, जो opposition parties है, क्योंकि यह जो अपडेशन निकल कर यह आती है, कि जो हमारे commerce minister है, प्यूश गोयल साब, यह यहाँ पर इन 12 MP से बोलता है, कि आप लोग माफी मांगो, ठीके, अगर आप लोग माफी मांग लेते हो, तो आप लोगो राज्य सबावे में वापस से return कर लिया जाएगा, ठीके, तो यह चीज से यहाँ पर, यह सब कुछ देखने को मिल रहा है, I hope आपको clear हुआ है, लेकिन अभी इस article के अंदर हमने कुछ important चीज़ों को नहीं cover गया है, ठीके, क्योंकि देखो newspaper के अंदर, चीज़े यहाँ पर आपको उपर उपर से बता दी जाती है, और question कहां से पूछ जाते हैं, चाहिए आप लोगोंने previous questions देखे होंगे, question कैसे पुछ जाते हैं, article के बिलकुल अंदर से, article को, आपको current affairs को आपको अपने static part से relate करना होगा, यह अपने हर जगा पर सुना होगा, चाहिए कोई से interview देखे होगे, चाहिए कुछ भी होगा, तो मैं यहाँ पर यही काम करता ठीक है, उसी प्रकार से मैंने अभी आपको GDP के बारे में समझाया, तो यह सारी चीज़े हैं इसको आपको थोड़ा सा link करना पड़ेगा, कुछ अलग से information को gather करना पड़ेगा, otherwise यहाँ पर यह फिर newspaper बेकार है पड़ना, ठीक है, तो यहाँ पर जो next article है, sorry यह वाला article है, इ एक important चीज़ यह है, कि अभी यहाँ पर इन MPs को suspend किया गया है, तो इसके suspension के पीछे कुछ न कुछ तो इस्तमाल किया होगा, बिलकुल, तो राजसभा का एक rule है, rule 256, 256 rule है, ठीक है, इसको यहाँ पर use किया है, उस basis पर इन MPs को suspend किया गया, अब यहाँ पर इस rule का, मैंने कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप देख पाऊगे जो चेयर्मेन है, राजसभा का जो चेयर्मेन होता है, क्योंकि आपको मालूम होगा, लोग सभा के अंदर एक speaker होते है, राजसभा के अंदर चेयर्मेन होता है, तो जो चेयर्मेन है, अगर नहीं लगता है, कि हाँ मनलो की कि किसी मेंबर ने काम किया किसी मेंबर ने यहाँ पर एक तरीके से वालेंस क्रेट किया है उन्हें यहाँ पर तो यह एक तरीके से एक अब्यूस किया है तो इन सब चीजों के बैसिस पर क्या हो सकता है कि उस व्यक्ति को सस्पेंड किया जा सकता है उस मेंबर को सस्पेंड किया तो directly यहाँ पर question बन सकता है तो मैंने आप लोग को article 256 के बारे में लिखित में भी यहाँ पर चीज़े notes के form में provide करवा दिया है इसको भी आप लोग देख सकते हो जो chairman होते है रजसभा के क्या करते है यहाँ पर कोई भी member जिसने आपर एक काम किया है जिसने आपर violence create किया है उसका नाम लेंगे और उसके नाम को आगे बढ़ाएंगे और क्या होगा जो बाकी सारे members होते हैं और तरीके से वो यहाँ पर क्या करते हैं जो मतलब पूरा का पूरा house होता है हमारा वो एक motion को adopt करता है और motion को adopt करते करते उस member को suspend कर दिया जाता है तो यही process का इस्तमाल किया गया इस motion को adopt करने के बाद यहाँ पर इन 12 MPs को suspend किया गया है अगर आपका एक question होगा कि यहाँ पर अगर हम इस suspension को cancel करना होगा तो cancel करने के लिए भी वापस से यहाँ पर एक दूसरा motion एक तरीके से adopt किया जाता है और उसके basis पर इस suspension को हटाया जा सकता है ओके, I hope आपको clear हो चुका है आगे बढ़ेंगे अगले article पर next article बात करता है यहाँ पर omicron virus के बारे में आपको मालूम होगा यह article भी बहुत चर्चा में यार तो देखो बात यह की गई है कि omicron basically यहाँ पर RT-PCR और red test से नहीं बचेगा RT-PCR टेस्टिंग की जाए सके तो यहाँ पर omicron को हम लोग detect कर पाएंगे RT-PCR टेस्ट कौन सा होता है इसके full form है reverse transcription polymerized chain reaction इसके बारे में आपको मालूम होगा दूसरा टेस्ट होता है rapid antigen test इसको हम लोग RAT बोलते हैं ठीके दो प्रकार के टेस्टिंग बहुत अच्छे टेस्टिंग है यहाँ पर क्या होगा अभी instruct किया है हमारे health minister ने कि इन टेस्टिंग को बढ़ावा दिया जाए इन टेस्टिंग को बढ़ाया जाए क्योंकि आपर जो Omicron है इस virus को हम लोग इन टेस्टिंग से detect कर सकते हैं पहली चीज़ तो Omicron virus के बारे में discuss करते हैं तो यह virus एक तरीके से variant of concern की category में आता है यह आप लोग को मालूम होना चाहिए और इस virus का जो scientific name है जरा नीचे comment section में जरूर बताना इस virus को सबसे पहली बार detect क्या गया था South Africa के अंदर आज के time पर बहुत सारे countries के अंदर लगातार फैल चुका है और जिसमें आपको बताया यह virus variant of concern category के अंदर है तो variant of concern क्या होता है variant of concern यहाँ पर ऐसे viruses के variants हैं जो की काफी तक चिंता पैदा करते हैं जिनके transmissibility rate काफी जादा है अगर यहाँ पर यह virus फैल गए जादा तेजी से तो यह hospitalization को बढ़ा सकते हैं लोग के अंदर death जो है वो काफी बढ़ सकती है तो इसे हम लोग variant of concern बोलता है तो ध्यान रखना Omicron अब Omicron यह नाम किस ने दिया है यह WHO World Health Organization ने दिया है तो इसके बारे में एक चुटा सा idea रख सकते हो अब बात करते हैं हम लोग इन दो testing के बारे में मैंने जैसा बताया एक RT-PCR test होता है और एक होता है RAT RAT test तो दोनों की बीच में क्या difference होता है बहुत अच्छी तरीके से इसको clear करवाऊंगा धियां से सुनते चलना देखो जो RAT test होता है RAT मतलब rapid antigen test या फिर आप इसको कह सकते हो rapid antigen detection test देखो इसका बहुत simple सा इसका यहां पर use होता है कि जो stick होती है वो आपके nose में डाली जाती है nose का जो swab है उसको collect किया जाता है और उस collection के basis पर उसकी testing की जाती है कि हाँ आपके body के अंदर कोई virus present है या नहीं है ठीके तो rapid antigen test इसका नाम खुद rapid लगावा है rapid मतलब तेजी से इसका result मतलब आदे घंटे में आपको आदे घंटे में आपके पास यहाँ पर इसका result आजाएगा कि यहाँ वे report positive है या negative है क्या process होता है मैंने आप लोग को बता है कि nose में से swab का collection किया जाता है लेकिन अगर हम बात करें दूसरा जो test होता है वो होता है RT-PCR RT-PCR में बहुत time लग जाता है घंटों लग जाता है 2-5 घंटे तक लग सकता है RT-PCR टेस्टिंग में और RT-PCR टेस्टिंग काफी effective टेस्टिंग पहले बताई गई थी पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आखिरकार यह होकती क्या है लेकिन उससे पहले एक और बहुत important information है एक American Biochemist है जिनका नाम है Carrie Mullis ठीके इन्होंने यहाँ पर PCR टेस्ट की टेकनीक को बनाया था जो polymerize chain reaction है इस टेकनीक को बनाने वाले कौन से व्यक्ति हैं तो American Biochemist है Carrie Mullis ठीके आप से question बन सकता है क्योंकि यह साथी साथ एक Nobel Prize winner भी है chemistry के field में 1993 के ठीके तो इसके बारे में एक छुटा सा idea रखना है अब अगर हम बात करें इस testing के अदर क्या होता है ठीके एक picture के थुरू में आपके साथ clear करता हूँ इन चीजों को एक मैंने picture भी share कर रखा है टेलिग्राम पर कि हाँ RTP सा test क्या होता है तो इहाँ पर क्या होता है एक व्यक्ति का again इहाँ पर nose swab collect क्या जाएगा ठीके nose में से कुछ liquid होगा जिसका collection क्या जाएगा ठीके अब उसका sample लेने के बाद क्या होगा sorry यहाँ पर जो swab है हम लोग collect करता है throat में से मैं nose में से बोल ला हूँ throat में से, बिल्कुल throat के end में से, back of the throat में से connect करते हैं, collect करने के बाद क्या होगा, उस swab को, क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर एक lab में present करेंगे, एक lab होगा, जहाँ पर RNA को separate किया जाएगा, ठीक है, RNA को अलग molecule से separate कर दिया जाएगा, और फिर आप लोग को मालूम होगा, पर क्या है, जैसे मैं आपको बाता है, reverse transcription polymerize chain reaction, ठीक है, अब यह क्या होता है, जब इसको हम लोग RNA बोलते हैं, तो इसका simple सा वो है, कि जो coronavirus है, यह भी RNA से बना हुआ है, ठीक है, तो RNA को हम लोग क्या करेंगे, separate करेंगे, अलग molecule से, और इसको detect करेंगे, ठीक है, RNA को अगर detect कर लिया हमने, तो इसमें हम लोग को पता चल जागा, कि हाँ, वाकई में virus present है या नहीं है, ठीक है, तो फिर क्या किया जाएगा मैंने सारी विधी विधान इसका आगे लिख रखा है क्या होता है तो हम लोग क्या करता है इसके अदर हम लोग ने क्या करा जो throat में से इसको collect किया collect करने के बाद हम लोग ने हैं पर इसको convert किया इसको convert करते है किसमे DNA में तो इसी वजह से इसको reverse transcription description polymerized chain reaction बोलता है क्योंकि इसको convert किया जाता है DNA के अंदर फिर DNA के अंदर convert करने के बार DNA की बहुत सरी copies को बनाया जाता है copies यहाँ पर आगे convert की जाती है अलग बहुत सरी copies बनती है फिर उनको यहाँ पर detect किया जाता है तो इसके बारे में आप लोगो आईडी रखना है इस प्रकार से यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर प्रेजंट करते हैं और जो फ्लोरोमीटर है बिसिकली हम लोग को बता देता है कि वाइरस प्रेजंट है DNA के अंदर या नहीं प्रेजंट है आपको मलूम होगा फ्लोरोमीटर हम लोग कुछ यहाँ पर जैसे दूद बगरा होता है इसके अंदर भी इसका नकड़ी है असली है इसको पता लगाने के लिए यूज करते हैं तो यह कुछ conceptions इसके बारे में आपको clear होना चाहिए PCR टेकनिक कौन लेका रहा है था मैंने उन व्यक्ति का नाम बताया प्लस यहाँ पर PCR टेस्टिंग कैसे होती है यहाँ पर RNA को collect के जाता है आपका throat में से swap collect के जाता है RNA को DNA में convert कर लिया जाता है और DNA को यहाँ पर उसके Admiral हरी कुमार है यह एक Navy Chief बन चुके हैं तो Admiral आर हरी कुमार इनोने Tuesday में यहाँ पर इनको 25 वा Chief of the Naval Staff बनाया गया है जो कि यहाँ पर आपका सकते हो कि काफी important व्यक्ति हैं और काफी important post इनको मिली है और फिर उसके बाद इनकी detailing से बताई गई कि कहां कहां पर इनोने काम किया क कैसा इनका करियर रहा प्लस कहां से graduate हुए तो यह सारी चीज़ हैं जो कि हम लोग जिसके बारे में याद नहीं रखना है हम लोगों सरफ और सरफ एक नाम याद रख सकते हो आगे बढ़ेंगे next article काफी important होने वाला यहाँ पर श्रिलंका और इंडिया के बीच में चर्चा ह आज के दिन हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ discussion करेंगे मंगल वारत के दिन मतलब कल के दिन यह आउलेड़ी आ चुके हैं भारत के अंदर अब आज या कल में प्राइम मिनिस्टर के साथ discussion होगा और discussion करने के साथ साथ यह यहाँ पर कुछ economic assistance की मांग करने हैं मतलब कि सा financially support करें basically इसी वजल से यहां पर यह श्रीलंका मतलब यह तरीके से coordinate करता वह नजर आएगा भारत के साथ इस समय पर और एक तरीके से यहां पर जो बेसल राजपक्स आए यह पहली बार यहां पर आए हैं और तरीके जब से जो currency है वो काफिया तक down जा चुकी है और स्रीलंका के अंदर कितनी बुरी हाला आते हैं यह मैंने आप लोगों कुछ दिन पहले एक editorial में बताया था कि इन लोगोंने क्या कर रखा है इन्होंने organic farming अपनाई थी ठीक है तब भी बहुत बुरा हाल हुआ organic farming को पर dependent है coronavirus में tourism खतम हुआ economy हो गई तबा उसके बाद तीसरा यहां पर आप देख पाओगे इनका जो reserves वगरा है वो भी खतम हो चुके है चौथा आप देख पाओगे श्रिलंका सबसे बड़ा यहां पर कारण बन चुका है स्री चाइना चाइना यहां पर क्या कर चुका है च चुके आपको मालूम होगा अभी स्री लंका के अंदर एक हमंद होता पोर्ट है इसको भी यहां पर काफी लंबे साल के लिए लीस पर ले लिया है चाइना ने क्यों क्योंकि स्री लंका ने यहां पर यहां पैसा नहीं चुका पाया है ठीक है उसके बाद आप देख जो टरमिनल है वेस्ट आरिनल यह पर भारत और जापान को Α्ने ने मना कर यह दिया ठीक है और उसके बाद यहां पर और ऑर क्या दहने को मिला पर उसका रिलेशन काफी खराब हुए और relation यहाँ पर खराब हुए इसके बाद यहाँ पर यहाँ पर श्रिलंका ने उस पोर्ट को डेवलप करने से मना करने के साथ वो प्रजेट चाहिना के हाथ में दिया तो फिर भी अब यहाँ पर अगर हम देखें तो श्रिलंका पूरी तरह से एक तरीके से आप के टाइब पर मदद मागने आया है साधी साथ यहाँ पर जो इनके मिनिस्टर से ही कंशिनर्स हैं इन्होंने यहाँ पर बाचीत करी हमारे डिफैस मिनिस्टर के साथ ताकि हम लोग क्या कर सके श्रिलंगा के साथ security cooperation में भी आगे बढ़ सके तो ये कुछ अपडेशन है जिसके बारे में एक idea रख सकते हो कि क्या क्या हो रहा है श्रिलंगा के अंदर प्लस आज के टाइम पर भारत श्रिलंगा के relations काम पर stand करते हैं उसके बाद यहाँ पर कुछ articles और हैं यह बकवास आर्टिकल हैं यहाँ पर हमारे exam के perspective से important नहीं है next page पर आएंगे तो जैसे मैं आप यहाँ आप लोग को page number one पर एक article बताया था कि बहुत सारे MPs को अभी suspend किया गया है अब MPs को suspend किया गया है लेकिन तो क्या हुआ रहा है उसके बाद यहाँ पर सारे जो opposition suspended MPs हैं लगातार यह protest कर रहे हैं आप लोग देख पाऊगे किस प्रकार से protest किया जा रहा है यहाँ पर posters लिख रखे हैं BGP killing democracy कि यहाँ पर democracy को खत्रा है BGP यहाँ पर democracy को मार रही है इस प्रकार की चीज़े यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं ठीक है मतलब क्या process था मैंने आप लोगों बता दिया जो भी important discussion था वो हम लोग already discuss कर चुगे हम यहाँ पर फालतों की बात हैं जो की बेकार है आगे बढ़ेंगे तो अभी क्या है देखो winter session चल रहा है है और सरकार यहाँ पर नईया crypto bill को लेकर आने वाली है नई crypto bill को introduce क्या जाएगा बहुत जल्दी ऐसा हमारी finance minister नर्मला सीतरवन जी का statement निकल कर आ चुका है और जो क्रिप्टो भी लोगा यह क्या करेगा private cryptocurrencies को ban करेगा ऐसा भी बताया गया प्लस यहाँ पर आज के टाइम पर ऐसा क्यों बोला जा रहा है क्योंकि हमारे prime minister ने recently यहाँ पर काफी कुछ बोला है cryptocurrency को लेकर वो क्या क्या बोला है मैं आप लोग को बताता हूँ देखो यहाँ पर regulate करने की बात की गई क्रिप्टो करेंसी को रीसेंटी हमारे जो prime minister है इन्होंने एक meeting को chair किया इन्होंने बोला cryptocurrency आज के टाइम पर एक unregulated है मतलब इसके ओपर कोई भी regulation body देखने को मिलेगी नहीं और cryptocurrency अगर गलत हाथों में जाती है जो की ऐसा काफी सारे केसिस हम लोगों ने देखने को मिला है cryptocurrency के regarding fraud देखने को मिला है तो cryptocurrency से जो terrorism वगरा हतंग वाद वगरा इसको बढ़ाया जा सकता है तो cryptocurrency को regulate करने की काफी ज़ादा आविशकता है ऐसा हमारे prime minister ने recently statement दिया इन्होंने यहाँ पर और क्या बोला देखो cryptocurrency काफी चर्चा में इसलिए है क्योंकि अभी हमने देखा China एक ऐसी country है जो की cryptocurrency को पूरी तरह से बैन कर रही है इन्होंने बोला हम लोग अपने country का खुद का एक digital currency को बनाएंगे दूसी तरफ एक country ऐसी है El Salvador जिसने यहाँ पर बोला है कि नहीं हम लोग cryptocurrency को as a legal tender accept कर चुके है legal tender accept करने का मतला भी है कि El Salvador के अंदर यहाँ पर cryptocurrency का बहुत अराम से इस्तमाल होगा आप लोग कुछ भी चीज़े purchase कर सकते हो by using this cryptocurrency गन उसके बाद यहाँ पर बिटकोईन को इन्होंने as a legal tender माना था उसके बाद मैंने आपको काफी बार बता रखा है क्रिप्टो करनसी के क्या benefits हैं क्या यहाँ पर इसका नुकसान है क्रिप्टो करनसी होती क्या है तो basically यहाँ पर एक digital currency एक digital money है आपको यहाँ का सकते हो बहुत सारी प्रकार के आज के टेम पर देखने को मिलेंगे bitcoin, ethereum, light coin बहुत अलग-लग प्रकार की क्रिप्टो करनसी आ चुकी है यह जो currencies है basically यह आपको मालूम होना चाहिए कि यह physical form में नहीं है आप कहोगे कि आपके पास coin आएगा, कोई gold का coin होगा या कोई note होगा तो ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पर सिर्व और सिर्व एक digital money है जो कि आपके wallet के अंदर वो पैसा show करेगा बाकि यह जो cryptocurrency बनती के ऐसे तो जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ माइनिंग की जाती है, programming के तुरू माइनिंग की जाती है, लंबे समय तक electricity काफिये तक consume करता है यह माइनिंग का process उसके बाद heavy CPUs को लगाया जाता है और CPUs के power के बाद यहाँ पर programming को solve करने के बाद लंबे समय तक एक bitcoin निकल कराता है, अपर cryptocurrencies बनती है क्योंकि इसके पास कोई regulatory body नहीं है, आपने इधर से transaction करा, तो एक second के अंदर transaction उधर हो गया प्लस सबसे अची बात यह है ना, कि यहाँ पर transaction की बात करें, तो यहाँ पर यह नहीं पता चलता किसने बेजा है, किसने receive करा बिलकुल यहाँ पर इस प्रकार से होता है, तो इस प्रकार से transactions देखने को मिलता है, सारी चीज़े यहाँ पर एक तरीके से disclose नहीं हो पाती है, यह सबसे important चीज़ देखने को मिलती है, लेकिन इससे एक खत्रा भी यह है, कि आतंग बात को बढ़ावा काफी तीजी से मिल सक के अंदर लेकर एक problems भी है, problem क्या है, आज की टाम पर इसके advertisement को काफी बढ़ा दिया गया है, और advertisement को बढ़ाने की वज़ा से यहाँ पर आपका सकता है, मैं आपको बताया कैसे हो सकता है, प्लस cryptocurrency काफी volatile है, volatile मतलब की इसके जो prices हैं बहुत तेजी से उपर नीचे होते रहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, कभी यहाँ पर 65,000 डॉलर हो जाएगा, तो कभी यहाँ पर इसका जो amount है, वो कभी 30,000 डॉलर हो जाएगा, तो इस प्रकार से यहाँ पर इसके अंदर volatility को देखने को मिलता है, उसके बाद यहाँ पर यह दिकुम ads के बारे में आप 2021, यह बिल आएगा, और यह बिल सारी चीजों को regulate करेगा, तो बिल आएगा, तो definitely इसके बारे में बाद में भी discussion होता रहेगा, नेक्स राडिकल है, हमारी सरकार ने appoint कर लिया है, तीन member panel को, जो की EWS quota को वापस review करने वाले है, मतलब तीन लोगों का एक panel बनाया गया, जो economically weaker section quota को review करने वाला है, और यहाँ पर आपको मालूम होगा, economically weaker section quota के बारे में अल्रेडी काफी बार discussion कर चुका हूँ, तो आज आप लोगों समया पर question पूछन पूछना चाहता हूँ, economically weaker section को जो यह quota है basically, इसको कौन से constitutional amendment act के थ्रू लाया गया है, दूसरा चीज यहाँ पर क्य आप लेख सकते हो कि EWS के अंदर क्या क्या बताया गया है, कौन सी categories को रखा गया है, प्लस उसके बाद यहाँ पर यह concern क्या है, देखो concern आज के टाइम पर देखने को यह मिलता है, कि Supreme Court ने सरकार से बोला कि सरकार ने 10% का EWS quota दे दिया, economically weaker section quota दे दिया, तो यहाँ पर यह 10% का quota और कैसे दिया गया है, क्या data था सरकार के पास, क्योंकि EWS के अंदर एक price limit रखा गया है, मतलब एक amount है, इस amount के अंदर वाले जो लोग है, इनको EWS की category मिलेगी, वो amount क्या है, तो यह सारे question आप लोगों को इसके answer देना है, इस बदर से मैंने इस article को highlight किया, otherwise जितने भी notes से मैं से EWS के बारे में already discuss कर चुका हूँ, और सारे notes मैंने आपको यहाँ पर provide कर भी करवा दी है, इसको भी आप लोग देख सकते हो, काफी बार discuss कर चुका हूँ, इसी वज़ा से आप लोगों से इसके बार में question पूछ रहा हूँ, next article बहुत important होने वाला है, अगला article भी GS paper to political point of view से important है, ठीक है, यहाँ पर जो article है यह बात करता है Indian citizenship के बारे में, तो यहाँ पर बताया गया लगबग 6 लाग से जादा जो Indians हैं, इन्होंने अपनी citizenship को renounce किया है, मतलब अपनी citizenship को त्यागा है, इन्होंने citizenship को छोड़ी है, ठीक है, ऐसा बताया गया, यह data 2016 से लेकर 2020 तक का है, चार सालों के अंदर यहाँ पर भारतिये बहुत सारे citizens ने अपनी citizenship को छोड़ा है, ठीक है, इसको त्यागा है, ऐसा यहाँ पर बताया गया, यह जो data निकल कराता है, यह Ministry of Home Affairs का है, और इन्होंने बताया कि बहुत सारे जो foreigners हैं, इन्होंने Indian citizenship के लिए अपलाई भ जोने जो मिलेंगे, ठीक है, फिर उसका काफी सारी चीज़े बताई गई है कि इस साल कितने लोगों ने छोड़ा, इस साल कितने लोगों ने छोड़ा, जो की हमालिये बिल्कुल भी important नहीं है, लेकिन important यह है कि आखिरकार citizenship कैसे ली जा सकती है, या फिर citizenship कैसे छोड़ी जा सकती हैं इसके बारे में आपको पताऊना चीह है क्योंकि हमारे सम्भीधान के अंदर बताया गया है प्लस जब भी आप पॉलिटी की पुख पड़ोगे वाई लक्षमी कान तो उसके अंदर भी सारी चीजे मेंशन करी सबसे पहली चीज जो से डिशन स्थ चिए इसको लिस्ट कर या है यूनैं लिस्ट के अंदर हमारे समय अदर अलग अपर दिवायं करता हैं लेकिन अलग अलग जो के आपर मेंशन ने आर्टिकल 5 से लेकर 11 में लेकर तो आर्टिकल 5 से लेकर आर्टिकल 11 तक citizenship के बारे में सारी चीजे आप लोग को देखने को मिल जाती हैं लेकिन मैं आपको बताऊंगा बताऊंगा डोंड वरी यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखो जो हमारा इक तरीके से स को आडॉप्ट केए गया था हमारे संभीधान को अडॉप्ट केया गया था 26 नवंबर 1949 में लेकिन ये पूरी तरह से वर्कीमें में कब आया था तो बाहरत की नागरिकता, इंडियन citizenship को कैसे ले सकते हो. एक्विजिशन का कैसे कर सकते हो. तो देखो यहां पर दिस्टिजन ऑख 1951 है. यहां पर पंच तरही participants के बताए गए हैं. जासे कि यहां पर आप citizenship किस प्रकार से ले सकते हो. सबसे पहली चीज आपका बर्थ होना चाहिए भारत के अदर आपका जन्म हुआ हो या फिर डीसेंट हो आपके कोई लोग हो या फिर रेजिस्ट्रेशन नैचुरलाइजेशन या फिर इनकॉर्परेशन आफ टरिटरी कुछ इस प्रकार की चीज़े हैं जिस बसिस पर यहाँ पर एक व्यक्ति citizenship ले सकता है भारत के अंदर इन पांच चीजों के बैसिस पर ठीक है उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो मुएन मुद्दा में मुद्दा यह है कि citizenship एक बंदा कैसे छोड़ सकता है में चीज़ा हमें यही डिसकस करनी है कि कि किस प्रकार से कोई citizenship को छोड सकता है सबसे बहली बात वोलंटरिली रेनुंसियेशन होता है मतलब कि यहाँ पर एक व्यक्ति अपने मर्जी से citizenship को छोड़ सकता है ठीक है अपने मर्जी से यहाँ पर छोड़ सकता है लेकिन होगा क्या अगर उसने citizenship छोड़ी है और उसी के साथ उसका एक बच्चा है और 12 माइनर है ठीक है 18 साल से कमोवर खाए तो उसकी भी सिटिजन्षिप चली जाएगी और जैसे वो बच्चा 18 साल से उपर कहो जाएगा तो वो चाहे तो यहाँ पर सीडिजन्षिप वापस से ले सकता है दूसरा प्रोसlement क्या है तो Citizenship को छोड़ने आदूसरा प्रोसossa से इन कि हम संभिधान के अंदर single citizenship का mee मीत है सकते हो भारत की यह भारत केली। इन्दर आत्या की सिटिजностиशिप लिए अगर आप लोग जाकर भी citizenship छोड़वा देती है किसी किसी की जान बूज कि यहाँ पर नहीं फिर भी यहाँ पर जो व्यक्ति एक तरीके से आप कर सकते हो अलग अलग चीज़ग करेगा जैसे कि यहाँ पर आप कर सकते हो कि गवर्मेंट भी टर्मिनेट कर सकती है किसी व्यक्ति की citizenship को अगर वो व्यक्ति हमारे सम्विधान की disrespect करता है तो उसने हमारे सम्विधान को disrespect किया तो उसकी citizenship शुठवाई जा सकती है प्लस उसके बाद या फिर उसने citizenship को फ्रॉड तरीके से ली हो एक तब भी यहाँ पर उसकी citizenship को खतम किया जा सकता है उसके बाद या फिर कोई व्यक्ति महारत का citizenship ले चुका था लेकिन फिर भी क्या हुआ यह बाहर किसी विदेश में रह रह रहा है साथ साल से लगातार continuous रह रह रहा है तो उसके basis पर भी यहाँ पर उसकी लहा है इकलौतास आर्टिकल है important से यहाँ पर जो रशन प्रेसिडेंट है व्लादिमेर पुतिन इनका statement है कि Russia आज के टाइम पर red line मतलब Russia has red line on Ukraine इसका मतलब यह है कि आज के टाइम पर जो Ukraine country है इसको बहुत सपोर्ट मिला है NATO countries के थुरू ठीक है NATO countries बहुत अदर सपोर्ट करें युक्रेन को और युक्रेन के अंदर काफी development कर रही है इससे रश्या को काफी है तक concern पहुंच सकता है तो रशन प्रेसिडेंट व्लादिमेर पुतिन ने Tuesday में बोला है NATO को वह उन क्या है खास कर ठीक है NATO के बार में आप लोग जरूर बताना ठीक है मैं आप लोग को काफी बता रखा है North Atlantic Treaty Organization इसके अंदर बहुत सारी countries देखने को मिलेगी यह जो countries है ने NATO के अंदर इन countries का कहना यह है इसका NATO का article 5 पता है क्या बोलता है इन countries जो भी countries इसके अंदर आती है by the way कितनी countries आती है टोटल नीचे comment section में जरूर बताना जितने भी countries आती है इन countries में से अगर कि इसी एक कंट्री पर भी अठैक हुआ तो इसका मतलब है सभी कंट्री के ऊपर अठैक हुआ है ऐसा यहां पर नेटो का आर्टी नंबर 5 बोलता है तहीं आप समझाखते हो नेटो कंट्री के इंदर छी tror नेटो के अंदर जितनी करें यहाँ पर क्या कर रहा है और यह रहीँREAM प्रकर से दर कंसर्ण को पैदा कर से दिशन और यहाँ पर देखने को मिला है प्लस यहाँ पर घौशेन को पर इसंसे कंट्रीज से जाए मतलब इसन गाइए!. पर जैसे रश्या वगरा की साइट पर अपना एक्सपेंशन करता हुआ नजर आएगा यह बोला इन्होंने यहाँ पर कंसर दिखाया है कि नैटो यहाँ पर लगातर युक्रेन की टेरिट्री में कुछ मिसाइल्स वगरा डपलॉय कर रहा है और यहाँ पर क्या है रश्या को पर यहाँ पर आज के टाइम पर वाउन करता है कि नैटो को कि नैटो ऐसा ना करे लिए तो तो रश्या के पास एक hypersonic missile आएगी और आप लोगो मालूम होगा रश्या ने रिसेंट्ली एक missile की testing भी करी जिसका नाम है Zircon hypersonic cruise missile ठीक है इसके बारे में आप लोगो पता होगा इसकी 1000 kilometer की range है और इसके बारे मैंने आप लोगो डेली करेंटेफर वाले वीडियो में डीटेल में समझाया था उसके आद यहाँ पर और क्या चीज़े बताए गई यह उसके आद भी यहाँ पर नीचे आपको युक्रेण देखने को मिलेगा ठिके और इसा यहाँ पर बता है यहाँ रहते हैं रशिया और युक्रेण के बीच में तो इसके बारे में भी आप लोग को ध्यान रखना है इसी जैसे आपर एक concern दिखाया जाते हैं I hope आपको यह article clear हो चुका है आगे बढ़ेंगे उसके बाद आगले article के तरफ उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे सारे article ज्यादा कुछ भी खास नहीं है सारे statement wise article है statement पर ज्य कर लिया है एकलोता सा article है यहाँ पर जो कि एक data हमें देता है कि इंडिया के अंदर जो 5G subscriptions हैं वो लगबख 500 million तक होने वाले हैं 2027 तक तक 5G subscription पर भारत काफी आगे बढ़ जाएगा और जो 4G वाले subscriptions हैं इनके subscriptions घटके down हो जाएंगे ऐसा है यहाँ पर बताया जा रहा है अगर हम बात करें 4G का मामला तो 4G का मामला काफी कम होगा आज के टाइम पर 4G के अगर हम बात करें तो 790 million के आसपास यहाँ पर subscribers देख सकते हैं यह statement निकल कर आता है चोड़ा सा article था आगे बढ़ेंगे अब directly चलेंगे हम लोग editorials पर देखेंगे आज के important editorials को तो यहाँ पर दो editorial बहुत important है discuss करेंगे यहाँ पर author क्या mention करते है economy के perspective से important article है दूसरा again economy के perspective से important article है प्लस polity के perspective से भी यहाँ पर यह जो editorial है यहाँ और again crypto के बारे में discussion क्या या है cryptocurrency के बारे में चर्चा की गई है जो कि मैंने आप लोगे के साथ अभी share क्या है लेकिन यहाँ पर बोला कि अभी भारत सरकार क्या कोशिच कर रही है cryptocurrency को regulate क्या जा सके इसके ओपर एक regulation body हो इसको manage क्या जा सके तो लेकिन ऐसा बहुत मुश्किल ह है ऐसा यहाँ पर author लिखते हैं ठीक है author का नाम है अतानु बिस्वास यहाँ पर यह सारी से मेंशन करते हैं इनका कहना यह है आज के टाइम पर crypto करेंसी को regulate करने वाला एक व्यक्ति है वह क्यों है वह है Elon Musk ठीक है अब कैसे कि आपको मालूम होगा crypto के prices काफी तीजी से वाले हैं लगबाग 1.5 billion dollars तक है अपर investment होगा bitcoin का अदर तो इसी वजह से क्या होगा cryptocurrency के एकदम से demand बढ़ गई कि इतना बड़ा investment Elon Musk कर रहे हैं तो directly हमें cryptocurrency को खरीदना चाहिए आने वाले टाइम पर cryptocurrency की value बहुत जिसे बढ़ जाएगी ठीक है तो इस प्रकार की चीज़े च प्राइस काफी बढ़ गए लेकिन फिर वापस से एक और tweet आता है Elon Musk का वह आता है यह हमने जितने भी decision लिया है इस कौंब reverse करते हैं कि अब हम ऐसा कोछ नहीं करेंगे तो वापस से डाउन चला जाता है तो बतलब cryptocurrency का up-down देख पाओगे कि Elon Musk के काफिया तक हात्म देखने क कराएंगे बिल्के तुरू हम लोग प्रॉपरी रेगुलेट करेंगे जो करनसी है इसके जो भी नुकसान है उसको रोका जाएगा तो ऐसा यहां पर पॉसिबल नहीं देखने को मिलेगा ऐसा यहां पर author mention करते हैं कैसे mention करेंगे आगे हम discuss करेंगे सबसे पहली चीज़ यहा लेकिन स्टॉक मार्केट के अंदर भी इतना तेजी से वॉलेटिलिटी नहीं देखने को मिलता जुस प्रकार से क्रिप्टो करनसी के अंदर देखने को मिलता है उसके बाद न्यू यॉक युनिवरस्टी के प्रॉफेसर है नौरियल रोबिनी इन्होंने बोला जो बिटको क्रिप्टो करनसी आपको देखने को मुले का है हाइप सा बन चुका है और बहुत सरे लोग इसको एम्ड должна बहुत सरे लोग यहां पर इसको बढ़ावाद एतना कि बिलकुल क्रिप्टो करनसी एक बहुत अच्छा एक तरहीके से cei segwn है एक तरीके से cryptocurrency देखने को मिल सकता है लेकिन यहाँ पर इसका एक खत्रा भी है कि वह इसे आतंग बाद कोई बढ़ावा मिल सकता है ठीके तो cryptocurrency यहाँ पर क्या है decentralized asset है मतलब इसके ओपर कोई भी regulatory body नहीं है जैसे भारत के अंदर सारे banks है इसके ओपर reserve bank of India है यहाँ पर यहाँ पर इसको रेगुलेट करने के लिए सेभी को बनाया गया है security exchange board of India उस प्रकार से यहाँ पर कोई भी cryptocurrency के अपर body यहाँ फिर regulating body नहीं देखने को मिलेगा ऐसा बताया ठीके उसका यहाँ पर इमने बोला कि trust based system है पूरी तरह साहिए और उसके बाद यहाँ पर क्या है यह एक तरीके से अगर हम यहाँ पर बात करें privacy बगार है कि तो privacy यहाँ पर इसका एक characteristic देखने को मिलेगा प्लस यहाँ पर दिक्कत यह भी है कि privacy यहीं क्रिप्टो करनसी के अदर जो privacy जसमें आपको बताया कोई भी information पता नहीं चलेगी transaction के बाद भी लेकिन आपने खात्रा भी है क्योंकि इसी cryptocurrency का हम लोग money laundering के लिए इस्तमाल कर सकते हैं money laundering का मतलब यह है कि हम लोग क्या जो पैसा है उसको तरीके से black money से white money में convert कर सकते हैं ठीक है और उसके बाद यहाँ पर cryptocurrency का हम terrorism के अंदर भी इस्तमाल कर सकते हैं आतंगवादी activities के अंदर भी इस्तमाल कर सकते हैं cryptocurrency की बात करें तो यहाँ पर एक तरीके से यह बहुत important है बहुत अच्छा सा system बन चुका hackers के लिए भी जो hackers है वो इसको hack कर सकते हैं यहाँ पर इसको hack किया जा सकता है ऐसा ही बताए गया ठीके फिर उसके बाद यहाँ पर cryptocurrency को लेकर और वी चीज़ एक बात की गई कि हमारे country हमारे देश भर में सॉरी दुनिया भर में क्या चल ला है एक तरफ आप देख पाऊगे एक तरफ तो चाइना ने इसको खतम गया लेकिन दूसरी साइट पर जो El Salvador country देखने को मिलेगा यह एक ऐसा पहला देश निकल कर आया है जिसने बोला है कि हम लोग Bitcoin को as a legal tender accept करेंगे मतलब Bitcoin का इस्तमाल पूरी तरह सा होगा cryptocurrency का इस्तमाल होगा यह पूरा फोकस रखा जा रहा है International Monetary Fund ने रिसेंटली बोला है कि जो Bitcoin है basically यहाँ पर Legal tender की तरह इस्तमाल नहीं होनी चाहिए El Salvador के अंदर ऐसा बताया गया लेकिन आप कर सकते हो यहाँ पर उसके बाद और भी चीज़ए इन्होंने बोला पहले आपको Cryptocurrency को Regulate करना आना चाहिए इसको Supervise करना आना चाहिए क्योंकि अभी इसके उपर कोई भी Regulation नहीं है गायब हुआ तो पता नहीं क्या होगा ठीक है फिर उसकाल आज के टाम पर बहुत सारी Countries सपोर्ट भी करती है El Salvador को सपोर्ट भी किया है ठीक है और आज के टाम पर बहुत सारी Countries Regulate कर रही है किस प्रकार से कि भाई Bitcoin जो Gains होगा उसके उपर Taxing की जाएगी उसके उपर Tax cut क्या जाएगा जैसे आज के टाम पर Stock Market होता है यहाँ पर आपने काफ सारे Stocks Purchase करें या आप Mutual Funds के अदर आपका Investment है लंबे समय तक होने एक बाद महाँ पर Tax भी आपका कटता है तो इस प्रकार से आपर Taxing कटवाने की बात की जीद की गई है कि जो भी आपके Gains होंगे जो भी Profits होंगे उसके उपर थोड़ा सा Taxing वगएरा चार्ज किया जाएगा अब बात करते हैं भारत की बामले में तो इंडिया के अंदर जो क्रिप्टो करंसी जे लगातार स्कैनर के अंदर देखने को मेरी है 2018 के अंदर जो हमारी Finance Minister है ठीक है इन्होंने बोला कि जो हमारी सरकार है वो क्रिप्टो करंसी को as a legal tender नहीं मानेगे कि मतलब क्रिप्टो करंसी को हम लोग accept नहीं करेंगे होता क्या है उसका क्रिप्टो करंसी को बैन करने के बारे में भी चर्जक की जाती है लेकिन 2020 के अंदर सुप्रीम कोड क्या करता है यह जो बैन वाला option इसको हटा देता है यहाँ पर एक बिल आने वाला जिसका नाम है क्रिप्टो करंसी और रेगुलेशन ऑफ ओफिशल डिजिटल करंसी बिल्ट ऑफ 2021 फिर उसका दिया पर इनों बोला यहाँ पर क्या होगा इसका में मकसद यह है कि जितनी भी एक तरीके से प्राइवेट क्रिप्टो करंसी है उनको हम लोग प्रोहिबिट करेंगे उनको रोका जाएगा यह में मकसद यहाँ पर रखा गया है उसके बाद यहाँ पर और भी चीज़े बताई गई है कि जिस प्रकार से आपका सकतो है कर्रूस और रेगुलेशन त्यार किये जाएगे और कोशिच की जाएगी क्रिप्टो करंसी को एच्चे से रेगुलेट किया जा सके उसके बाद बोला गया जो डिजिटल करंसी है सेंटल बैंक की यहाँ पर आपका सकतो कि यहाँ पर आपका सकतो सा regulation हम लोग देख पाएंगे लेकिन एक चीज़ और होती है फिर क्या होगा अगर जब regulated market होगा तो अगर हम लोग सको regulate करेंगे तो regulate market यहाँ पर कुछ illegal activities को रोक देगा क्योंकि सारी चीज़े control में होगी तो illegal activities को रोका जाएगा सबसे main मकसद यह होता है regulated market का लेकिन होगा क्या फिर भी cryptocurrency एक ऐसी करेंशी जो कि decentralized है इसको रोकना बहुत मुश्किल है ठीक है आप कर सकते हो सारी चीज़े possible हो जाएंगे इसको रोकना बहुत मुश्किल है reasonably हमारे प्रामिनिस्टर बोल बात करता है इंडिया के इनफॉर्मल एकॉनमी के बारे में देखो इस बियाई का एक research study आया था उसने बताया कि इंडिया की जो इनफॉर्मल एकॉनमी है ठीक है वो यहाँ पर नहीं गिरी है इनफॉर्मल एकॉनमी बिल्कुल भी कम नहीं हुए करोना वारस के टाइम पर लेकिन यहाँ पर ऑथर यह लिखते हैं कि जो इस बियाई ने research paper डाले हैं यह बिल्कुल गलत हैं इंडिया की इनफॉर्मल एकॉनमी गिरी है इनफॉर्मल एकॉनमी का काफी बुरा हाल हुआ है तो इस आर्टिकल के अंदर इनफॉर्मल एकॉनमी के बारे में discussion किया गया मैं सारी चीज़े आपको साथ यहाँ पर सारी च आर्टिकल को लेकर तो वही आर्टिकल यहाँ पर ऑथर इसको लिखते हैं यहाँ देख पाऊगे तो डिसकस करेंगे करके आर्टिकल जेस पर इकॉनमी के परस्पेक्टिव से इंपॉर्टे ने पहले बता चुका हूँ सबसे पहले हम लोग क्लियर करेंगे यह फॉर्मल ए इतने टाइम तक इतने घंटे काम करना है ठीक है तो यहाँ पर इस प्रकार से चीज़े और्गनाइज ड्वे में देखने को मिलती है और इसका बोला जाता है यहाँ पर सोशल सेक्वारेटी देखने को मिलता है काफ सरे डॉक्यमेंटिट शेयर हुए हैं हेल्थ और कंडेशन नहीं है कोईबी कंडेशन नहीं रखी गई रर्रागूलर में काम चला है कभी पैशा उंके अंके दिया जा रहा है कभी पैसा नहीं दिया जा रहा है ठीक है और उसके यहाँ पर उनकी जो भूंए وہ जि你是 प्याइजा होए प्लस आपकम को उनकें को उडिक्स आफा अभी उनको 24-24 गंडे काम करवाया जा रहा है, 18 गंडे काम करवाया जा रहा है, इस प्रकार की चीज़े यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीके, तो यहाँ पर क्या है, informal economy आई हो, आप समझ गये होंगे, formal economy और informal economy की बीच में क्या difference है, तो formal economy काफी well managed है, अच्छे से यहाँ पर काम किया जाता है, contract basis पर, लेकिन informal economy के अंदर, यहाँ पर सारी चीज़े, एक तरीकी से आपका सकतो, बिल्कुल बेकार है, अच्छे से यहाँ पर चीज़े नहीं चल लई है, तो यहाँ पर SBI का research paper यह बताता कि informal economy काम हुई है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ है, coronavirus में हमारी informal economy ही काफी देजी से बढ़ी है, ठीक है, informal workers काफी देजी से बढ़ते हुए नजर आएं, ठीक है, अब बात करता है इस economy के बारे में, जो informal economy हो represent करती है, कि enterprises that are not registered, where employees do not provide social security, मतलब कि ऐसी जगा पर, informal economy के अदर मैं आप लोग को पहले ही बताया था है, कि ऐसे employees काम कर रहे हैं, जिनके लिए एक social security नहीं है, उनको यहाँ पर कोई भी contract नहीं मिलाए, किसी contract business पर काम नहीं किया गया है, मतलब ऐसी enterprise से represent कर रहे हैं, जो कि registered नहीं है, यहाँ पर उनको social security नहीं मिल लहीं है, उन employees के साथ सही से वेभार वगरा, कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा, कई भी salary मिल लहीं है, कभी salary नहीं मिल रहीं है, इस बेसे पर यहाँ पर हम लोग देख पाते हैं, informal economy हम लोग देखने को मिलती है, इसके अंदर कौन-कौन से होता है, farmers होता है, किसान भाई होता है, बहुत सारे मजदूर होता है, laborers होता है, ठीके, और बहुत सारे छोटे मोटे enterprise के owners खुद भी होता है, तो इस प्रकार के लोग होता है, जो कि यहाँ पर informal economy के अंदर आते हैं, informal economy को हो, हम लोग unorganized sector भी बोलते हैं, या आप लोग को ध्यान रखना है, और फिर उसका देख सर्वे आता है हमारा, जिसको हम लोग PLFS बोलते हैं, periodic labor ford survey, इस सर्वे नहीं यहाँ पर बताया, कि 90% जो workers हैं भारत के अंदर, वो informal workers हैं, अब यह बताओ, इंडिया के अंदर informal workers 90% के आसपास देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर rural areas में, गाउं वाले area में आप देख पाऊगे, सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे, ठीके, और यहाँ पर जो तरीके से, शहर वाले area में भूँ सारी इसी प्रकार के workers देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर जो research paper है, वो यह बोलता है कि informal economy कम हुई है, तो बिल्कुल नहीं, आज के टाइम पर जादे सदा informal economy ही ग्रो होती हुई, नजर आईए, ठीके, यह हमने देखा, उस squad क्या बोला गया, देखो, आज के टाइम पर, इन informal workers को, यह मैंने अलग से चीज़े mention करी है, इनको एक production देने की काफी ज़्यादा ज़रूरत है, ठीके, इनको protect करने की काफी ज़्यादा आफशकता है, क्योंकि इनके साथ काफी अतक, मतलब बुरा हो रहा है, in fact, आप कैसकते हो, अगर हम बात करें, ज़्यादा तर workforce, ज़्यादा तक labor, आपको देखने को मिलेंगे, इंडिया का एक estimated 400 million, 450 million, 450 million, जो informal workers हैं, यहाँ पर आप कैसकते हो, यह 90% इनके total workforce, आपको देखने को मिलेगा, मतलब की इंडिया के अंदर, आपको total 450 million के आसपास, informal workers देखने को मिलेंगे, उसके बाद, पांस से लेकर 10 तक, जो workers हैं, पांस से दस तक, मतलब 5-10 million जो workers हैं, वो हर साल एड़ो रहे हैं, मतलब इतने workers हर साल जोड़ते जा रहे हैं, पांस से दस million workers, जो की किस में जोड़ रहे हैं, informal economy के अंदर, ठीके, उसका त्या हुआ हुआ, coronavirus आता है, coronavirus की वज़े से बहुत ज़दा नुकसान होता है, एक report आती है, Oxfam की, Oxfam की report के according, अगर हम बात करें, तो जो लगबग हमारी 122 million के आसपास की, एक तरीके से जॉब गई है, मतलब 122 million के आसपास, लोगों ने जॉब खोई हैं, साल 2020 के अंदर, और आपका से तो जितनी भी जॉब्स गई है, 75% वो informal sector की थी, इनी मजदूर लोगों की जो नौकरियां गई हैं, ऐसा बताया गया, उसके बाद, COVID-19 pandemic यहां पर experience यह करता है, कि हम लोगों के जरूरत है, कि आज की टाइम पर इनको एक social protection मिले, इन लोगों को बेचारों को बचाया जा सके, इनको एक protection दे सके, ताकि हम लोग यह लोग अपना अच्छा सा जीवन व्यथित कर पाएं, ठीक है, इसी वज़े से बहुत important है, तो जो हमारी informal economy हैं, basically वो लगातार grow होती भी नजराई है, ऐसा बताया गया, अब यहाँ पर workers को हम लोग किस प्रकार से security प्रोवाइट करवा सकते हैं, जैसे कि informal workers हैं, इसको हम लोग कैसे security प्रोवाइट करवा सकते हैं, यह चीज़ी यहाँ पर mention करी गई हैं, यह मैंने अलग सापको provide करवा है, जैसे कि जो हर एक worker है, there should be three types of security, तीन प्रकार की security होनी चाहिए, सबसे पहले एक wage security, कि जो भी worker काम कर रहा है, तो बेचारे को जो उसकी काम है, wage है, मजदूर यह तो वो तो मिलनी चाहिए, जिस प्रकार से यहाँ पर उसका contract basis पर काम हुआ है, तो उस बेचिस पर उसको wage बगरा तो मिलना चाहिए, और यह सारी चीज़ हमारा wage amendment act 2017 मेंशन करता है, दूसरा security, job security देना चाहिए, जब व्यक्ति काम कर रहा है, तो उसके पास एक job security हो कि हाँ बही लंबे समय तक वो काम करेगा, और वो secure है कि हाँ उसकी job ऐसे नहीं जाएगी, तीसरा social security होना चाहिए, medical emergency के cases में कभी कोई death वगरा हो जाए, या फिर कोई बुड़ा हो जाए, तो उस basis में भी उन लोगों कुछ ना कुछ amount provide करवाने चाहिए, तो यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर देखने को मिलता है, तो आई होब आपको clear हो चुका होगा, देखो इस article के अंदर कहानी कुछ और है, इस article के अंदर बहुत सारी यहाँ पर उल्टी चीजी बाते करी गई है, कि जो सूसाइट से बिसिकली इसके अंदर लगातार बढ़ावा देखने को मिला, साल 2020 के अंदर सूसाइट लगातार इंक्रीज होई है, पिछले 53 एर्स के अंदर भी इतनी सूसाइट नहीं देखने को मिली है, अगर बात करें, तो यहाँ पर हर एक लाक में से 11 विक्ती ने यहाँ पर सूसाइट करा है, साल 2020 के अंदर और यह डेटा आपने आप में काफी बढ़ चुका है, जादतर सूसाइट करने वाले वर्कर्स बगरा देखने को मिलेंगे, और कौन सा राज है टॉप पर है, तो यहाँ पर आप देख पाओगे, महराश्टरा तमिलाडू MP, यहाँ पर सबसे ज़्यादा सूसाइट्स हुई है, साल 2020 के अंदर, यह यहाँ पर बताया गया है, और यही चार्ट नीचे मेंशन करें गए, तो यह चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई है, ओके, आई होब आपको यह भी क्लियर हो चुका है, ठीक है, तो यह एक डेटा था जिसको आप लोग स्टोर करके रख सकते हो अपने पास, यह डेटा के अंदर जितने भी important चीज़ें यह आपने पास रख लो, जो कि आप लोग as a example आप इस्तमाल कर सकते हो, जादा यहाँ पर कुछ ऐसा देखने को मिले का नहीं, तो गईज यहाँ पर छोड़ा सा article था, आई होब आपको clear हो चुका है, आप लोग अपने लेक्चर को समाप्त मिलते हैं, आप लोगों से नेक्स वीडियो में, आज के लिए बाइ-बाइ, फैंक यू एंड जाहिंद,